यह प्रोसेस मैं आपको कॉंप्यूटर में करके दिखा रहा हूं आप यह अपना स्मार्ट फोन में भी कर सकते हैं आपको इस वीडियो का डिस्किप्शन में जाना है सबसे उपर आपको जो लिंक मिलेगा उसमें क्लिक करना है यह एप साइट उन हो जाएगा आपको कॉंप्यूटर का ब्रॉजर में ये फिर आपको समार्ट फोन का ब्रॉजर में अब यहां पर इस इलेक्ट इमेजग जो बटन आरा है यहां पर उपर क्लिक करते हैं आप का फाइल मेनेजर अन हो जायेगा वहांसे आपको फोर टो कर लेना ए कि कौन सा फोर्ट आप डृद्यूस करना जाते हो जिसका साइज आप डृद्यूस करना चाहते हो approximately यहां फाटो का साइज डृद्यूस करकर दिखाता हूँ इसको आप 100 कर दो और यहां पर रिसाइज कर कर देखो इसको पर संट कर दो अब यह देख सकते हो कि 2.88 MB का फोटो था मेरा जो अभी 1.25 MB हो गया मतलब 50% रिड्यूस हो गया अब मैं इसको डाउनलोड कर सकता हूँ या फिर मैं और भी काम करके दिखाता हूँ आपको मैं इसको 30% कर देता हूँ इस साइज में क्लिक कर दो या आप देख सकते हूँ कि 800 KB हो गया इसको आप डाउनलोड कर लो अब मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ अभी आप देख सकते हैं कि ये 2.9 MB वाला जो फाइल था मेरा और ये 806 जो मैंने रिड्यूस किया है तो अभी आप मैं इसको जूम करके दिखाता हूँ अभी आप देख सकता हूँ कि ज्यादा कुछ डिफरेंट सबको नहीं दिखेगा अभी आप देख सकता हूँ